Welcome to ROSHI HAYAT kitchen. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे Chicken Fry, एकदम एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनाएँगे, जो कि होता है अंदर से एकदम से Juicy सा होगा और ऊपर से होगा बेहद क्रिस्पी और खाने में होगा बेहद मज़ेदार। तो चलिए बिना देरी के इस Extra Crispy Chicken Fry को बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो Chicken Fry बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक किलो Chicken ले लिया है। इसको मैंने इस तरह से इसमें कट लगा लिए हैं और इसको बहुत ही अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है। और देखिए इस तरह से इसमें मैंने सारे Chicken में कट लगा लिए हैं। कट लगाने से ये होगा कि इसके मैरिनेशन का जितना भी सामान होगा वो सारा Chicken में आसानी से चला जाएगा अंदर तक। और अब इसे हम एक बार फिर से इसको भिगो के रखेंगे पानी के अंदर। ऐसा करने से जो Chicken है वो हमारा बहुत ही ज़्यादा Juicy बनेगा। तो उसके लिए मैंने इसमें पानी डाल दिया है। पानी हमें इतना डालना है कि Chicken हमारा उसमें पूरी अच्छी तरह से डूब जाए। और अब इसमें डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच नमक का डालेंगे और इसके साथ ही डालेंगे हम सिरका एक बड़ा चम्मच। इन दोनों को हम अच्छे से Chicken में मिक्स कर देंगे। इसको हम लोग ब्राइनिंग बोलते हैं, जिसका इससे ये होता है कि Chicken हमारा अंदर से बहुत ही ज़्यादा Juicy बनता है। लेकिन ये करना ऑप्शनल है, अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका Chicken बहुत ही ज़्यादा अंदर से Juicy बनेगा और नहीं भी करेंगे तो जो हम Chicken को जो मैरिनेट करेंगे उससे भी Chicken हमारा काफ़ी हद तक Juicy बनता है। तो ये करना बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके ये आपकी चॉइस के ऊपर है कि आप इस स्टेप को करना चाहते हैं कि नहीं। लेकिन मैं इसको ब्राइनिंग करने के बाद मैं इसको कवर करके रख दूँगी तकरीबन एक घंटे के लिए, जैसे Chicken हमारा अंदर से थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। और ये देखिए एक घंटा कंप्लीट हो चुका है। और अब जो Chicken था ना उसको मैंने अच्छे तरह से तीन चार पानी से अच्छे से बिल्कुल वॉश कर लिया है, जिससे इसके अंदर कोई भी सिरके का या नमक का कुछ भी इस पर पार्ट्स नहीं रहने चाहिए। तो तीन चार बार अच्छे से वॉश करने के बाद में मैंने इसको स्ट्रेनर पर रख दिया, जिससे Chicken हमारा पूरी तरह से सूख जाए, क्योंकि मैरिनेट करने के लिए Chicken हमें पूरी तरह से ड्राई चाहिए। और अब इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट डालेंगे। मैंने यहाँ पर फ्रेश लहसुन अदरक का यूज़ किया है। ऐसा करने से Chicken के जो अंदर खुशबू है वो बहुत ही अच्छी जाती है। और तीन बड़े चम्मच हम डालेंगे दही का। दही प्लीज़ आप यहाँ पर थोड़ा गाढ़ा सा ही लीजिए, क्योंकि पतला दही इसमें अच्छा नहीं लगेगा। और अब इसमें हम डालेंगे कुछ पाउडर मसाले, जिसमें लिया है एक छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर लेंगे, एक बड़ा चम्मच चाट मसाले का लेंगे, एक छोटा चम्मच हम लाल मिर्च का पाउडर लेंगे, एक बड़ा चम्मच लेंगे कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच लेंगे काली मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच लेंगे जो कसूरी मेथी होती है ना, वो लेंगे हम। एक छोटा चम्मच लेंगे नमक का और आधा छोटा चम्मच लेंगे हम गरम मसाला पाउडर। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हैं। और कश्मीरी मिर्च मैंने यहाँ पर कलर के लिए डाली है। अगर आपके पास कश्मीरी मिर्च नहीं है तो यहाँ पर जो ऑरेंज रेड फ़ूड कलर होता है ना, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और इसे एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनाने के लिए मैं यहाँ पर डालूँगी दो बड़े चम्मच सूजी के हम डालेंगे, दो बड़े चम्मच डालेंगे हम मैदे के, दो बड़े चम्मच ही डालेंगे हम कॉर्नफ्लोर और दो बड़े चम्मच डालेंगे हम बेसन की। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप यहाँ पर अरारोट का भी यूज़ कर सकते हैं। इन सब के चीज़ों के डालने से Chicken हमारा एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनता है और इसमें एक नींबू का रस डालेंगे हम और अब इन सब चीज़ों को हम कर लेंगे बहुत ही अच्छे से मिक्स। मेक श्योर आपके हाथ अच्छे से वॉश होने चाहिए और क्योंकि इसको हमें हाथों से ही मिक्स करना है। और इस तरह से मिक्स करिए कि जो हमने Chicken के, के जो कट्स लगाए हैं ना, उस कट्स में भी सारा मसाला अच्छे से भर जाए। और ये देखिए, ये आप देख रहे हैं कितना अच्छे से Chicken हमारा मिक्स हमने मिक्स कर दिया है। अब इसको हम मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। और अगर आपके पास आपके Chicken में ये वाला कलर नहीं आ पाता है तो आप इसमें थोड़ा सा ऑरेंज रेड फ़ूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमें बिल्कुल मार्केट वाला कलर देना है इसलिए, और वैसे ही ऑप्शनल है। और अब इसको हम मैरिनेट करने के लिए रख देंगे तकरीबन चार घंटे के लिए, क्योंकि चार घंटे में Chicken हमारा बहुत ही अच्छे से मैरिनेट हो जाएगा। अगर आपके पास टाइम की कमी है तो आप इसे दो घंटे के लिए भी रख सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसको ओवरनाइट भी रख सकते हैं। और ओवरनाइट रखने से इसका जो टेस्ट है ना वो बहुत ही ज़बरदस्त आता है। और ये देखिए चार घंटे कंप्लीट हो चुके हैं। अब इसे हम फ्राई करेंगे। मैंने इसको फ्रिज में फ्रिज में रख दिया था जिससे पूरी तरह से ठंडा हो गया है और Chicken के जितना भी मैरिनेशन का सामान हमने मिलाया था वो सारा Chicken में अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब इसको हम करेंगे फ्राई। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर पैन में डाल दिया है ऑयल। यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा ऑयल की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ इतना ऑयल डालिए कि जो जब हम इसको Chicken को फ्राई करें तो ऑयल हमारा बाहर नहीं निकले। और ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब एक एक पीस करके हम इसके अंदर ऑयल के अंदर ड्रॉप कर देंगे। फ्लेम हम रखेंगे मीडियम टू हाई पर और इसे हाई फ्लेम पर हम इसे दो मिनट तक एक तरफ से फ्राई करेंगे। और दो मिनट के बाद में इसको हम पलट देंगे। इसको स्टार्टिंग में आप लो फ्लेम पे मत फ्राई करिए, क्योंकि ऐसा करने से जो इसकी कोटिंग है वो उतर जाएगी। तो इसको स्टार्टिंग में हम हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे और जब ये दो मिनट तक दूसरी तरफ से भी फ्राई करने के बाद में जब आप देखेंगे कि इसे थोड़ा सा क्रंची हो गया है ये, तो अब इसको हम फ्लेम को हम कर देंगे बिल्कुल लो पर और इसकी लिड लगा के रख देंगे, क्योंकि हमें Chicken को बिल्कुल गलाना है।
तो अब इसके लिए फ्लेम को हम बिल्कुल लो पर करके इसकी लिड लगा के रख देंगे तकरीबन सात से आठ मिनट के लिए। या आप देख लीजिए कि Chicken कितनी देर में आपका टेंडर होता है, क्योंकि अपने अपने फ्लेम की बात अलग होती। और देखिए इसको इस तरह से मैंने कवर करने के बाद में इसमें साइड में थोड़ा सा इसको खुला रखा है, जिससे इसका जो ऑयल है वो बाहर नहीं निकले। ऐसा करने से ऑयल बाहर नहीं निकलता है। फ्लेम हमने रखी है अभी मीडियम टू हाई के बीच में और इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए Chicken हमारा अच्छे से गल चुका है, बिल्कुल ही अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसको एक एक इसकी पीस को हम बाहर निकाल लेंगे। अगर आपको लगे कि इसमें थोड़ा सा क्रंची कम है तो आप इसको थोड़ी देर के लिए और फ्राई कर लीजिए। तो इसको एक एक पीस को हम इस तरह से ऑयल में से बाहर निकाल लेंगे और जो बाकी के बैचेस के Chicken है उसको भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। देखिए इस तरह से एक एक पीस को हम इसमें ड्रॉप कर देंगे और सेम मेथड से हम दूसरे बैचेस का भी फ्राई करेंगे। और ये देखिए सारा Chicken हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है, लेकिन ये अभी पूरी तरह से तैयार नहीं है, ये अभी बहुत गर्म है। तो अभी हमें इसको करने देना है बिल्कुल ठंडा। तो तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए हम इसको इसी तरह से छोड़ देंगे, क्योंकि अभी इसको हमें एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनाना है। ये क्रिस्पी तो हो गया है, लेकिन हमें इसको एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनाना है, तो इसको हम इसी तरह से छोड़ देंगे बिल्कुल ठंडा होने के लिए। और देखिए इस Chicken की सबसे अच्छी बात यह है कि इसको इतने प्रोसेस को करके आप पहले से रख लीजिए और जब आप भी आपको फ्राई करना है या आपके घर में कोई पार्टी हो रही है तो आप इसको सेकंड टाइम पर फटाफट फ्राई कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर ले लिया मैंने वही वाला ऑयल लिया है, ऑयल को कर लिया है मैंने बहुत ज़्यादा गर्म, यानी इतना गर्म करना है कि इसमें से धुआँ निकलने लगे, बहुत ही ज़्यादा गर्म तेल। अब इसमें हम डाल देंगे Chicken को। देखिए इस तरह से फ्लेम हम रखेंगे हाई पर, मीडियम टू हाई के बीच में रखेंगे और इसको हम फ्राई कर लेंगे। सिर्फ दो मिनट के लिए हम फ्राई करेंगे। और देखिए इस तरह से हम इसको रोटेट करते हुए फ्राई कर लेंगे, जिससे चारों तरफ से फ्राई हो जाए, अच्छे से एक्स्ट्रा क्रिस्पी हो जाए। और दो मिनट के बाद में हम इसको निकाल लेंगे। देखिए जो जो पीस आपको लगे कि ये फ्राई हो गए तो आप इसको निकाल लीजिए, नहीं तो आप इसको पलट दीजिए, जिससे दूसरी तरफ से भी अच्छे से फ्राई हो जाएगा। और देखिए इस तरह से इसको पलटते हुए हम चारों तरफ से इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे, क्योंकि हमें इसको क्रिस्पी इसको चारों तरफ से ही तो करना है, तो इसलिए हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे घुमा घुमा कर। और फ्लेम हमारी अभी भी बिल्कुल हाई पर है। और देखिए जब आपको लगे कि अच्छे से फ्राई हो गया है तो अब हम Chicken को निकाल लेंगे। ये देखिए देखने में लग रहा है ना कितना क्रिस्पी Chicken हमारा फ्राई हुआ है।
अब इसको हम निकाल लेंगे और जो बाकी का बैचेस का Chicken था उसको भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। बस इस बात का आप ध्यान रखिए कि जो ऑयल हम गरम कर रहे हैं वो एकदम बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए। ठंडे ऑयल में ये सेकंड बैचेस का Chicken मत आप डालिए, वरना वरना Chicken आपका एक्स्ट्रा क्रिस्पी नहीं बनेगा। और ये देखिए सारे Chicken को मैंने फ्राई कर लिया है। ये आपको देखने में ही लग रहा होगा कितना ज़बरदस्त बना है और कितना क्रिस्पी है ये। ये आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है ऊपर से और अंदर से बेहद Juicy है। तो मेरी इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे जो थम्स अप का बटन है उस पर क्लिक कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथ वाला रेड बटन दबाकर ऑल के ऑप्शन पर ज़रूर क्लिक कीजिए। ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए मेरे दूसरे चैनल QuickRecipeWithRoshi को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। दुआ में याद रखें। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।